मौज आप को डाउनलोड करें और हिस्सा लें इंडियास गौट टालेंट के वाइल्ड कार्ट एंट्री में मौज बना हिट हो जा नवशकार मैं हूँ सुकृती रोय चैटर जी और बोल्स कई में आप सभी का स्वगत है सीने में दर्द होना सामाने नहीं है यही वज़े है कि जब भी किसी के सीने के बाई तरफ दर्द होता है तो उसे हार्ट अटेक का लक्षण समझ बैठते हैं लेकिन सीने के बाई तरफ दर्द होना सिर्फ हार्ट अटेक का लक्षण नहीं कई ऐसे अन्यकारण भी हैं जिनकी वज़े से छाती के बाई तरफ दर्द हो सकता है एंजाइना अपने आप में कोई बीमारी नहीं लेकिन ये आम तोर पर हृदे की परिशानी जैसे कोरुनरी हृदे रोग का लक्षन है एंजाइना में सीने में दर्द बेचैनी जैसे लक्षन देखने को मिल सकते हैं क्योंकि इस दौरान हृदे की मास पेशियों को रक्त से परियाप्त ऑक्सिजन नहीं मिल पाता वही सीने में बाई तरफ दर्द होने का एक मुख्य कारण हार्ट अटैक है जब रिदय की मास से पेशिया छती ग्रस्त हो जाए तो उसे परियाप्त ऑक्सिजन योक्त रक्त नहीं मिल पाता ऐसे में व्यक्ति के सीने में बाई तरफ केंदर में दर्द महसूस हो सकता है इस दोरान चक्कर आना, पेट दर्द, उल्टी आना, सांस लेने में कटिनाई भी हार्ट अटैक के ही लक्षण है वही ऐसो फेजियल रिफ्लेक्स छाती में जलन पैदा करती है ये मसालेदार भोजन खाने से होता है ये परिशानी गैस्टिटिस लक्षणों से जुड़ा है इसमें भी सीने में बाई तरफ दर्द होता है वही सीने में दर्द और बेचैनी ये तब हो सकती है जब डाइजेस्टिव ऐसिड ऐसो फेगस में प्रवाहित होता है एसेड रिफ्लेक्स की वज़े से सीने में बाई तरफ दर्द हो सकता है खटी डकार, उपरी पेट में दर्द, छाती में जलन भी एसेड रिफ्लेक्स के ही लक्षण है खाने खाने के तुरंत बाद लेज जाने से ये परिशानी बढ़ती है वही सीने में दर्द कभी-कभी फेफडों के कैंसर के लक्षण भी हो सकता है तीवर खासी, बलगम या खून खासी, कंदे या पीट में दर्द रहना और सास लेने में भी कठिनाई फेफडों के कैंसर का ही लक्षण है इन लक्षडों को बिल्कुल नजर अंदाज ना करें वहीं हार्ट अटेक के साथ ही पैनिक अटेक भी सीने में बाई तरफ दर्द होने का कारण हो सकता है पैनिक अटेक अचानक आते हैं सीने में दर्द के साथ ही सास लेने में कठिनाई, कपकपी, चक्कराना और जी मिछलाना भी पैनिक अटेक के ही लक्षड है अगर आपके भी सीने में लगातार दर्द बना ही रहता है तो ऐसे में देरी ना करें और डॉक्टरी जांच जरूर करा लें उमीद करती हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें